हाई गाईज वेलकब बाक टो माई चानल आज हम बनाने वाले हैं सिंपल और बहुत ही टेस्टी आमला अचार इसके लिए हमें चाहिए तरीबन दस आमला आप इससे जादा भी ले सकते हैं उसे साब से कॉंटिटी हर आइटेम्स की बढ़ा दीजे फिर हम लेंगे एक अजवाइन आधी चम्मच काला जीरा या अप मंग्रेल या कलॉंजी जो भी कहना चाहें इससे बोलेंगे पर करीबन दो चम्मच सरसों चाहिए हमें इस दो चम्मच सरसों को हम दर दरा पीस लेंगे आप इसे मिक्सी में पीस सकते हैं या इसे अच्छी तरीके से कुट भी अच्छी सकते हैं इस तरीके से दरदरा हमें पीसना है और सबसे लास्ट इंग्रीडियन्ट है करीबन दो बड़े चम्मच सरसों का से सारे इंग्रीडियन्स हो चुके हैं चलिए अब आजार बनाते हैं इसके लिए पहले हम दस पीस जो हमने आमला लिया है हम इसे करीबन दो कप पानी में और हलका सा नमक डाल करके इसे उबालेंगे स्लो आज पे हम इसे करीबन पंद्रा से 20 मिनिट तक उबालेंगे जब तक यह थोड़े से सौफ्ट ना हो जाए और अपने आप तूटने ना लग जाए करीबन पंद्रा से 20 मिनिट पकने के बाद आमला इस तरह से देखेगा यह मैंने थोड़ा पानी ठंडा कर लिया है अब मैं इसे थोड़ा से दबा के देखूंगी कि यह पके हैं कि नहीं आप एक छूड़ी की सहायता से भी देख सकते हैं यह बिलकुल आसानी से अंदर चल आप इसे इस तरह से दबा करके भी देख सकते हैं यह इस तरह से टूट जाएंगे इसका मतलब यह है कि यह बिलकुल फी पूरी तरीके से अब आचार बनाने के लिए रेडी है अब हम इससे एक बॉल में दीरे-दीरे इस तरीके से इसके पीसिस कर लेंगे आपको इसे काटने की जरूरत नहीं है आप तीरे-दीरे अगर हातों से ही इस तरह से उसे प्रेस करेंगे दबा करके तो वो निकल जाएंगे और इस तरीके से इसके पीसिस भी हो जाएंगे आप देख सकते हैं भिलकुल ही आसानी से इसके पीसिस कर लिये हैं ये शो आमला का पानी है आप इसे फीकिए मद इसे आप एक ज्रिंक समझ कर पी सकते हैं जो आपकी सहत के लिए काफी लाब दायक होगा हमने इस तरीके से सभी आमले को तोड़ लिया है इसे पीसिस कर लिये हैं और इसके पीच हटा दिये हैं अब हम इसमें सारे इंग्रीडियन्स मिक्स करेंगे सबसे पहले हम इसमें सरसो डाल रहे हैं पीसी हुई सरसो फिर करीबन एक चम्मच नमक मैं नमक थोड़ा कम डाल रहे हूँ क्योंकि मुझे हाई ब्लाड प्रेशर है आप पूरा एक चम्मच डाल सकते हैं फिर दूसरे सारे इंग्रीडियन्स अजवाइन, कलोंजी, हल्दी और मिर्चा पाउडर आप मिर्ची पाउडर जादा भी डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार फिर हम दो चम्मच सरसो का तेल डालेंगे अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद ये इस तरीके से दिखेंगे आप ये जरूर से चेक कीजिए कि ये सारे आमला बिल्कुल अच्छी तरीके से कोट हुए हो अब हम इसे करीबन दो दिन तक इसी तरीके से इसी बाल में कुछ हलका सा ढख करके धूप में रखेंगे अगर धूप में नहीं रख पाते हैं तो करीबन 4 दिन तक आप इसी तरीके से आप कहीं भी घर के कुने में इसे रख सकते हैं इस आचार को आप तुरंथ भी खा सकते हैं इस तरीके से आप एक जार में इसे भर लें और इसे आप स्टोर कर सकते हैं या आप इसकी वेट करें जब तक ये थोड़ा सा और गल न जाए गलने के बाद ये जादा अच्छा लगता है पर ये फ्रेश आचार भी बहुत टेस्टी लगता है आप जब इसे जार में डालें तो करीबन दो चमच और सरसो का तेल डालें ताकि ये जादा दिनों तक फ्रेश रह सके इस आचार को करीबन 4-5 दिन के बाद टेस्ट इसका अच्छा हो जाता है लेकिन आप इसे जादा से जादा 3-4 महने तक रखें उसके बाद आमला काफी काले पड़ जाते हैं जो उसका टेस्ट काफी डिटिरियोरेट हो जाता है तो आप इसे कम कॉंटिटी में बनाए और जल्दी खतम कर ले अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक यू